प्रत्याशियों की चिंता बस किसी तरह पड़ जाए पार। विधानसभा चुनाव की सरगर्मियां बढ़ती जा रही है। मौसम में आए बदलाव के कारण तापमापी का पारा तो नीचे जाने लगा ही है, लेकिन चुनावी गर्मी के चलते माहौल गरमाने लगा है। टिकट की तरफ टकटकी लगाने वाले लोग, प्रमुख राजनीतिक दल, इन दलों से प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष जुड़ाव रखने वाले संगठन आदि अब कोई विशिष्ट अवसर नहीं गंवाना चाहते। उनकी कोशिश है कि अधिकाधिक इन अवसरों का लाभ उठाया जाए और बस किसी तरह पार पड़ जाए। आज का दिन यानी बुधवार को शरद पूर्णिमा है। गुरुवार से कार्तिक मास की शुरुआत है और इसी के साथ अनेक विशेष महत्व वाले दिनों का सिलसिला शुरू हो जाएगा। मतदान का समय आने तक इस तरह के विशेष दिवस का लाभ फिर नहीं मिलने वाला। इसे देखते हुए कोशिश यही की जा रही है कि खुद की और खुद से जुड़े लोगों की, दल की कार्यक्रमों में किसी न किसी रूप में सहभागिता जरूर रहे। दिवाली के बाद रामाश्यामा और गोपाष्टमी पर विशेष जोर दिया जा रहा है। टिकट की चाह रखने वाले और राजनीतिक दल, संगठन आदि प्रयासरत हैं कि शहर में होने वाले बड़े कार्यक्रमों के अलावा अन्य अधिक से अधिक कार्यक्रमों में भी उनकी हाजिरी लगे। ऐसे कार्यक्रमों के कुछ आयोजक तो कई कारणों के चलते खुद संपर्क कर लेते हैं, नहीं तो आयोजकों को ढूंढकर उनसे संपर्क करना शुरू भी हो गया है। एक प्रमुख राजनीतिक दल से जुड़ाव रखने वाला संगठन बुधवार रात को शरद पूर्णिमा के उपलक्ष्य में शहर में 20 से अधिक जगह खीर खिलाएगा। इसकी पहली बार इतने व्यापक स्तर पर तैयारी की गई है, नहीं तो आमतौर पर एक जगह ये आयोजन होता रहा है। जुड़ाव रखने वालों से व्यक्तिगत संपर्क किया गया है, निमंत्रण पत्र भी बांटे गए हैं। एक और खास बात, नाम मात्र की सहयोग राशि लेते हुए कार्यक्रम में आते समय खीर के प्रसाद के लिए कटोरी और चम्मच साथ लाने का आग्रह भी किया गया है। तो इसी तरह के और भी खबरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए SBT News और बने रहिए हमारे साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।